कि है कि है कि कि विट्वेइस वीडियो में बताया था कि हमने बैंक निफ्टी में उबर के लेवल पे कॉल शोटिंग करे हुई है लेकिन आज सबका मो मुझे देखने को मिला है सबसे पहले बात करते हैं निफ्टी की तो सबसे पहले नजर डाल लेते हैं उप्शन चार्ट डेटा पर तो निफ्टी में अगर मैं बात करूं डेटा की तो कॉल चार्ट का जो डेटा है वह सजेस्ट कर रहा है कि स्टेबल टू बॉलिश पॉजिशन मार्केट पार्टिस्पर्स एक्सपेक करें अगर आप पूट में देखेंगे तो पूट में भी पूट रैटिंग हुई है जो सब्सक्राइब तो अब हम आज आते हैं केंडल स्टिक में आप देख सकते हैं कि मार्केट काफी दिन तक एक रेंज वांड उसमें बना रहा और फाइनली आज उसने एक ब्रेक आउट लिया है मतलब उसकी जो हाई है वो ब्रेक हुई है और उपर के लेवल पे वाच क्लोज होने में काम्याब परदर आप CCI देखेंगे CCI अब प्लस 100 जोन में ट्रेट कर रहा है तो अच्छी बात है बुलिश मों दर्शादा है यह भी मैकडी में आप देख सकते हैं कि मैकडी में भी एक ब्रेक आउट आपको देखने को मिल रहा है जो हमारी 55 डेस के एक्सपनेशन लाइन है उस पे आरेसाई में भी उपर की तरफ का मुव बना हुआ है और वाल्टल्टी भी नीचे के तरफ जा रही है तो सारी जीज़े बुलिशनेस की तरफ इफशारा कर रही है लेकिन जो मेरा मानना है परसनली मेरा मानना है कि जो एट डेस की सिंपल मुविंग आप यहां से निफ्ट कितना बन सकते हैं तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो पर्टिकुलर लेवल था 10,380 का यह एक बड़ा रिजिस्टन्स ता मार्केट के लिए और आज अगर आप देखें तो मार्केट पर लेवल के उपर क्लोज होने में निफ्टी को कामिया भी मिली है तो मेरे हिसाब से है 10,450 और उसके बाद जो फाइनल टार्गेट बनेगा वो मुझे लग रहा है कि बनना जे 10,480 तो उपर की तरफ के मूँ आप यहां पर एक्सवेक कर सकते हैं अगर मार्केट नीचे की तरफ ट्रेड करता है तो स्ट्रॉंग सपोर्ट की तरह आप काम है और उस पर्टिकुलर लेवल 10,340 के आसपास अगर आपको रिजेक्शन नीचे के लेवल पर देखने को मिलता है और आरली चार्ट में आरली चार्ट में आपको बॉलिशनेस बनती दिखती है आपको कैसे बॉलिशनेस प्रेडिक करनी है वह आपने मेरे अगर वीडियो देखें तो टेक्निकल इंडिकेटर के सबसे ओप्शन चार्ट डेटा को कैसे करके अब एक बॉलिश यू बना सकते हैं वह मैंने बता हुआ है तो आप इसमें एक अक्यूरेट रिस्क रिवार के साथ एक ट्रेड ले सकते हैं तो अगर आपको इसमें अपडेट कर देता एक बार सपोर्ट ले चुका है नीचे लोवर प्राइस रिजक्ट हुई है तो एक मोमेंटम अपने को दिख रहा है और फिर अगर वहां से नीचे जाता है तो बहुत छोटा सा लोस आपको मिलेगा लेकिन अगर मार्केट यहां उपर जाता है तो आपको मौका मिलेगा मार सजेस्ट हो रहे थे मैंने आपको बता दिये तो अलिन और इसलिए बैंक निफ्टी में भी हमने हमारे कॉल शॉर्ट जो है वह कवर कर लिए इसमें हमें लॉस हुआ है करीबन बीस या 22 रुपे पर लॉट के असपर लॉस हुआ है लेकिन जो है वह हम गलत थे इसलिए हमने हमारी पॉजिशन कवर कर लिए हलाग कि क्यो हमने यह पॉजिशन बनाई थी और क्या रिशनाल इसको कवर करने का यह भी मैं आप से डिसकस करूंगा अगर आप वीकली चार्ट देखोगे तो वीकली चार्ट में को दिख रहा है कि मार्केट नीचे के लेवल पर सपोर्ट ले रहा है मतलब जो मुविंग अवरे जीस है उसके असपा सपोर्ट लेकि ऊपर की तरफ ट्रेड कर रहा है तो आप देख सकते हैं टैन ताउजन 437 जो है वीकली चार्ट में एक रिश्मस का काम कर रहा है उसके ऊपर आप देख सकते हैं टैन ताउजन 450 और फाइनल जब जैसे कि मेरे प्रिवेज्च लीडियों में बता है तो मेरे इस अब से निफ्टी में टूब्लिश मूव एकस्पेक्ट कर सकते हैं लिए अगर आप देखे 800 पॉइंट्स नीचे की तरफ और 200 पॉइंट्स उबर की तरफ का जो रिस्क रिवार्ट है यहाँ पे नजर आ रह जो सज्जेश्ट कर रहा है कि market participants stable to bullish kind of move expect कर रहे हैं यहां पर दर अगर आप देखें तो जो put है put में भी अच्छे घासी पूट राइटिंग होती दिख रहे हैं तो यह भी सज्जेश्ट कर रहा है कि एक stable to bullish kind of market एक्सपेक्ट कर रहा है तो और निफ्टी के साथ साथ बैंक नेफ्टी में भी एक बुलिश मूव ही सज़ेस्ट हो रहा है हम अभी देखेंगे कि केंडल स्टिक जो है और लेकिन उससे पहले मैं के साथ एक चीज शेर करना चाहूंगा कि अभी तक जो बन रही थी वह बिल्कुल बॉलिश या बैरिश मूव सज़ेस्ट नहीं कर पा रहे थी लेकिन अब जो पोशिशन बन रही है वह सज़ेस्ट कर रहे है कि मार्केट में एक स्टेबल टू में देख रहा है लेकिन हमें वेट करना पड़ेगा हमें कंफर्मेशन चाहिए तो इसलिए हम होल्ड करेंगे लिए सेकेंड इसमें मेरी नैट कुछ इस्यू है इसलिए जाए ज़से कंड गाई आए ज़से कंड गाई जारी फोड़ा ट्रोब्स ग्राइब अवेश्ट यहां बेन नेट में थोड़ा ट्रॉबल सा लग रहा है मुझे ज़से कंड अब वापसा गया है कि तो नट ने चल रहा बट एनिवेस अगर आप इसमें देखेंगे तो आपको जो दिखेगा अगर आप इसाथ बॉट से पे तो डेफिनिटली मैं आपको स्क्रीन शॉट बेख दूंगा लेकिन मेरा यह मनना है कि स्टेबल टू बुलिश मुव ही इसमें सजेस्ट हो रहा है उसमें आपको स्ट्रॉंग बनते दिख रहे हैं मतलब मैं ऑप्सिन चार्ट डेटा की बात कर रहा हूं कि जो रेस्टनस वाले लेवल हैं वहाँ भी अब कॉल शॉट कवर होने लगया और सपोर्ट वाले लेवल है उसमें और सपोर्ट बढ़ा है मतलब और को ट्रेटिंग थार सकता है थांक्यू